हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का target academy में। देखिए ये वीडियो काफ़ी लंबी नहीं होगी, ठीक है, एक छोटी सी वीडियो बट हेल्पफुल है आपके R O R O exam के लिए। ओके, सो वीडियो को पूरा वॉच करिएगा। देखिए पहला क्वेश्चन है यहाँ पे कि अवतल दर्पण के विषय में सत्य कथन युग्म का चयन करें, ठीक है। Question number one, so very important है, ध्यान दीजिएगा। तो बच्चों यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी, पहला, दूसरा और तीसरा, ठीक है। पहला ऑप्शन, दूसरा और तीसरा ऑप्शन क्या है, ये सही है। चौथा ऑप्शन यहाँ पे गलत है कि किसी दर्पण की फोकस दूरी का मान धनात्मक हो तो वो अवतल दर्पण को प्रदर्शित करता है, ठीक है। तो ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पे है कि लॉर्ड कॉर्नवालिस के किस सहयोगी ने अस्थायी बंदोबस्त के प्रस्ताव का विरोध किया था, ठीक है। ये सारे क्वेश्चन आपके पीसीएस एग्जाम में पूछे गए हैं, ध्यान देना। तो बच्चों यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी जेम्स ग्रांट ने। देखिए जेम्स ग्रांट और जॉन शोर ये आपके लॉर्ड कॉर्नवालिस के सहयोगी थे। लगान के अस्थायी बंदोबस्त को लेकर जेम्स ग्रांट और जॉन शोर में भिन्न मत था, ठीक है। तो ऑप्शन भी यहाँ पे करेक्ट आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन है, सर्वप्रथम भारत की औसत प्रति व्यक्ति आय का अनुमान किसने लगाया था? तो प्यारे बच्चों राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन ए दादा भाई नौरोजी ने, ठीक है। इन्होंने ही द इंग्लिश डेब्यू इंडिया नामक पत्र में भारत से होने वाले धन निकासी की चर्चा की थी। सो वेरी इंपॉर्टेंट है, ये कई बार आपकी परीक्षा में पूछा गया है। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर है, भारत में शिक्षा के विकास हेतु कलकत्ता में एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना किसने की थी? तो प्यारे बच्चों राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी विलियम जोन्स ने। देखिए भारत में शिक्षा के विकास के लिए वर्ष सत्रह सौ चौरासी में एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना की थी और इसी संस्था से जुड़े विद्वान चार्ल्स विल्किंस ने भगवत गीता का अंग्रेजी में अनुवाद किया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, पायरिडॉक्सिन किस विटामिन का रासायनिक नाम है? तो बच्चों यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन ए बी सिक्स, ठीक है। बी वन को थायमीन, बी फाइव को पेटोथेनिकम और बी टू को राइबोफ्लेविन कहते हैं, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स, भारत के भाला फेंक एथलीट नीरज चोपड़ा के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। देखिए पहला है, नीरज चोपड़ा विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी हैं। दूसरा क्या है कि इससे पहले नीरज चोपड़ा ने विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2022 में रजत पदक जीता था। तो बच्चों यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी, पहला और दूसरा, ये दोनों ऑप्शन क्या है, ये दोनों सही है, ठीक है, नोट कर लेना, सो वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक।
चलिए अगला क्वेश्चन है, जुलाई 2023 में संपन्न विश्व तीरंदाजी युवा चैंपियनशिप 2023 में भारत ने कौन सा स्थान हासिल किया? तो प्यारे बच्चों यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी, दूसरा स्थान, ठीक है, पहले पे। चलिए सो वेरी इंपॉर्टेंट है, ध्यान देना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक रोग और उसके कारक जीव के बारे में सही नहीं? देखिए यहाँ पे नहीं शब्द लगा है, सो वेरी इंपॉर्टेंट। तो बच्चों यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी, हैजा इन्फ्लुएंजा। देखिए हैजा रोग विब्रियो कॉलेरा नामक बैक्टीरिया के कारण होता है, ठीक है, ये ध्यान देना। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस प्रक्रिया में अत्यधिक ऊर्जा मुक्त होती है? तो प्यारे बच्चों यहाँ पे राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी, एरोबिक रेस्पिरेशन। देखिए एरोबिक रेस्पिरेशन यानी श्वसन एक जैव रासायनिक प्रक्रिया जिसमें ऊर्जा व CO2 मुक्त होती है। उपयुक्त प्रक्रियाओं में सर्वाधिक ऊर्जा वायवीय श्वसन से मुक्त होती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, एंजियोस्पर्म के प्रजनन अंग कहाँ स्थित होते हैं? देखिए बच्चों यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन ए यानी फूल में। देखिए आवृत बीजियों यानी एंजियोस्पर्म के प्रजनन अंग फूलों में स्थित होते हैं और इनके अंतर्गत उन पौधों को सम्मिलित किया जाता है जिसमें बीज सदैव फल या फूल के अंदर होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रोटीन संश्लेषण के लिए पौधों के लिए आवश्यक तत्व। तो बच्चों यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा option D nitrogen, very important है, ध्यान देना, नाइट्रोजन, फास्फोरस तथा पोटाश, ठीक। चलिए अगला क्वेश्चन है, हृदय पेशी कोशिकाएं होती हैं। तो प्यारे बच्चों यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन ए, पहला, दूसरा, तीसरा, ठीक है, पहला, दूसरा और तीसरा, ये तीनों ऑप्शन क्या हैं, सही हैं, ठीक। चलिए अगला क्वेश्चन है, देखिए यहाँ पे क्वेश्चन है आपके भू राजस्व से संबंधित, ठीक है, ध्यान देना यहाँ पे अधिकारी का नाम है और भू राजस्व व्यवस्था की। तो बच्चों यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी, तीसरा, पहला, चौथा और दूसरा। देखिए एच ई गोल्ड स्मिथ बॉम्बे योजना, ठीक है, थॉमस ला ये आपके अस्थाई बंदोबस्त, हाल्ट मैकेंजी महाड़वाली बंदोबस्त, ठीक है, अलेक्जेंडर रीड ये आपके रैयत वाली व्यवस्था से संबंधित हैं।
चलिए क्वेश्चन नंबर सत्रह देखते हैं। सो वेरी इंपॉर्टेंट है कि अंग्रेजी सरकार द्वारा पारित किस अधिनियम को गुलामी का नया चार्टर कहा गया? तो प्यारे बच्चों यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन ए, भारत शासन अधिनियम 1935 के प्रावधानों को देखते हुए पंडित जवाहरलाल नेहरू ने इसे गुलामी का नया चार्टर या दासता का आज्ञा पत्र की संज्ञा दी। इसी अधिनियम में प्रांतीय स्वायत्तता की व्यवस्था की गई थी। चलिए अगला क्वेश्चन है, ब्रिटिश भूमि व्यवस्था का पिता किस ब्रिटिश अधिकारी को कहा गया? तो प्यारे बच्चों यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी मार्टिन बर्ड। ठीक है, ध्यान देना, ऑप्शन डी यहाँ पे देखिए करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न कथनों में कौन सा कथन डब्ल्यूबीसी के बारे में सत्य नहीं है? देखिए यहाँ पे फ्रेंड राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी। ठीक है, ऑप्शन डी यहाँ पे सही है। डब्ल्यूबीसी कोशिकाओं का आकार 25 से 30 यूएम तक होती है। चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 20, निम्नलिखित में कौन सी नीलगिरी जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र में शामिल है? तो प्यारे बच्चों यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। ठीक है, ये तीनों ऑप्शन यहाँ पे क्या है, सत्य हैं। ठीक, देखिए ये आपके पीसीएस एग्जाम में पूछे गए हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा नेशनल पार्क पूर्णतः शीतोष्ण अल्पाइन कटिबंध में स्थित है? तो बच्चों यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी फूलों की घाटी। ऑप्शन बी यहाँ पे देखिए करेक्ट आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। तो बच्चों यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी पहला एवं तीसरा। ठीक है, दम्पा टाइगर रिजर्व मिजोरम में, सारामती शिखर आपके नागालैंड में। ठीक है, दूसरा है गुमटी वन्यजीव अभ्यारण्य, ये आपके त्रिपुरा में है, सिक्किम में नहीं, ये आपके त्रिपुरा में है। ठीक, चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? देखिए यहाँ पे नई शब्द लगा है, सो वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक, तो प्यारे बच्चे यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन है राष्ट्रीय शर्करा संस्थान लखनऊ। देखिए ये शर्करा संस्थान लखनऊ में नहीं है, आपके कहाँ पे है, कानपुर में है। ठीक, ध्यान देना। चलिए अगला क्वेश्चन है, भारतीय मानक ब्यूरो बीआईएस का गठन कब किया गया? तो प्यारे बच्चों राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी 1986 में। ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट है, 1986 डेट याद रखना। चलिए अगला क्वेश्चन है, भारत में निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत पंचायती राज प्रणाली की व्यवस्था की गई थी?
तो प्यारे बच्चों राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी, राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत। ठीक है, अनुच्छेद 40 आर्टिकल 40 के अंतर्गत। चलिए अगला क्वेश्चन है, किस अधिनियम ने भारतवासियों को अपने देश के प्रशासन में कुछ हिस्सा लेना संभव बनाया? प्यारे बच्चों इसका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी, चार्टर एक्ट 1833 के बारे में बात हो रही है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, ब्रिटिश संसद के किस अधिनियम ने भारत में व्यापार पर ईस्ट इंडिया कंपनी के एकाधिकार को समाप्त किया? तो बच्चों यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी, 1813 का चार्टर अधिनियम के माध्यम से ब्रिटिश संसद ने चाय और चीन के साथ व्यापार को छोड़कर ईस्ट इंडिया कंपनी के भारत के साथ व्यवहारिक एकाधिकार को समाप्त कर दिया। चलिए अगला क्वेश्चन है, शुष्क हवा में मीथेन की मात्रा। तो बच्चों यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन ए। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 29, निम्न में से शुष्क हवा में कौन सी गैस की मात्रा सर्वाधिक है? तो बच्चों यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन ए यानी आर्गन। ठीक है, अगर यहाँ पे नाइट्रोजन होती तो नाइट्रोजन सबसे ज्यादा होती। चलिए अगला क्वेश्चन है, सूची एन सूची टू को यहाँ पे सुमेलित करना है। ठीक है, यानी असत्य युग्म बताना है। तो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी, दांडेली अभ्यारण्य उत्तराखंड। देखिए दांडेली अभ्यारण्य कर्नाटक में स्थित है। ठीक है, ये उत्तराखंड में नहीं है, कहाँ पे? कर्नाटक में है। और ये तीनों ऑप्शन आपके सही हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है, सरिस्का एवं रणथंभौर निम्न में से किन जानवरों के लिए संरक्षित है? तो राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी बाघ के लिए। सरिस्का एवं संरक्षण रणथंभौर राजस्थान के राष्ट्रीय उद्यान है, यहाँ बाघों को संरक्षण प्रदान किया जाता है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, किस दस्तावेज को भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा कहा जाता है? तो प्यारे बच्चों राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी अठारह सौ चौवन का Wood dispatch, so very important. चलिए अगला क्वेश्चन है, थियोसोफिकल सोसाइटी का मुख्यालय भारत के किस शहर में स्थापित किया गया था? तो बच्चों यहाँ पे राइट ऑप्शन है option C Adyar right option होगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखते हैं फटाफट। देखिए भारत छोड़ो आंदोलन के समय निम्नलिखित स्थानों में किस स्थान पर समानांतर सरकार का गठन नहीं हुआ था? तो प्यारे बच्चों यहाँ पे राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी यानी लुधियाना।
चलिए अगला क्वेश्चन है, महान हिमालय या आंतरिक हिमालय के संदर्भ में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। देखिए पहला है कि हिमालय पर्वत श्रृंखलाओं में से ये सबसे अधिक सतत श्रृंखला, ठीक है। नंबर टू, हिमालय की इस भाग की क्रोड ग्रेनाइट से बनी है। तीसरा कह रहा है कि इसी श्रृंखला में गर्मी के कुछ महीनों में भैया बर्फ की परत पूरी तरह से क्या होती है, पिघल जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए करेक्ट है, पहला और दूसरा यहाँ पे सही है, पहला दूसरा ऑप्शन सही है, तीसरा वाला क्या है, गलत होगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, नीचे दिए गए कथनों में से कौन सा सत्य है? पहला है कि गंगा के मैदान का विस्तार घग्गर तथा तीस्ता नदियों के बीच है। दूसरा कि गंगा के मैदान उत्तरी भारत के राज्यों जैसे हरियाणा, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड के कुछ भाग तथा पश्चिम बंगाल में फैला है। तीसरा, ब्रह्मपुत्र का मैदान विशेषकर असम में स्थित है। तो बच्चों यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी, ठीक है। ये तीनों ऑप्शन क्या है, सही हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स का यहाँ पे तीनों ऑप्शन क्या है, सही होंगे, नोट कर लेना भैया। चलिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन पश्चिम घाट के संदर्भ में सही है? पहला है पश्चिम घाट की ऊंचाई उत्तर से दक्षिण की ओर घटती है। दूसरा, पश्चिम घाट सतत है तथा उन्हें केवल दर्रों के द्वारा ही पार किया जा सकता है। तो बच्चों यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी, केवल दूसरा, ठीक है। पश्चिमी घाट सतत है तथा उनके केवल दर्रों के द्वारा ही पार किया जा सकता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, प्रवाल के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। देखिए यहाँ पे पहला कि प्रवाल पॉलिप्स कम समय तक जीवित रहने वाले सूक्ष्म प्राणी हैं जो कि समूह में रहते हैं, ठीक है, और इनका विकास छिछले तथा गर्म जल में होता है। इनमें कैल्शियम कार्बोनेट का स्राव होता है। ऑस्ट्रेलिया का ग्रेट बैरियर प्रवाल रीफ रोधिका का अच्छा एक उदाहरण है। इसमें देखिए प्रवाल भित्तियां मुख्य तीन प्रकार की होती है, प्रवाल रोधिका, तटीय प्रवाल भित्ति तथा प्रवाल वलय द्वीप। सो वेरी इंपॉर्टेंट, देखिए ऑस्ट्रेलिया का ग्रेट बैरियर रीफ प्रवाल रोधिका का अच्छा उदाहरण है, ठीक है। तो ये ऑप्शन भी सही होगा, यहाँ पे ध्यान देना। इनका विकास छिछले तथा गर्म जल में होता है, ये भी आपका क्वेश्चन सही है, ठीक। तो ये था फ्रेंड आपके आर ओ ए आर ओ के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट test series जो कंटिन्यू जारी है, ठीक है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो के साथ। थैंक यू. और हाँ, वीडियो कैसी लगी आप कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके बताना। चलिए।